काली माई क्रिया, अब बताइए किस किस को इस गाने का इंतज़ार है? बहुत सारे लोगों को। गाने का टीजर माँ अम्बे फिल्म्स पे रिलीज़ कर दिया गया कल, लेकिन गाना गाना रिलीज़ नहीं किया गया। इसकी वजह, इसकी कई वजह हैं सामने हैं। आपको बता दें कि गाना बहुत ही जल्दी में शूट किया गया है और उसके एडिटिंग में कुछ कमियां रह गई। सभी को लगा कि समय रहते ही इसे कंप्लीट कर लिया जाएगा और इसे रिलीज़ कर दिया जाएगा, लेकिन जब इसकी फाइनल कॉपी पवन सिंह और भी कई लोगों ने साथ में देखी तो कुछ उसमें चीज़ें रास नहीं आई और फिर से एडिटिंग करवाई गई जिसमें इसे टाइम लग गया। और इसी बीच एंटरटेन रंगीला पर पवन सिंह का एक और गाना रिलीज़ हो गया। अब भाई एक गाना रिलीज़ हो गया तो पवन के कभी भी दो गाने एक साथ रिलीज़ नहीं किए जाते हैं। ये पवन सिंह की पॉलिसी है कि उनके दो गाने एक दिन में रिलीज़ नहीं किए जाएंगे। जब एंटरटेन रंगीला से उनका हम है राही प्यार के फिल्म से एक गाना रिलीज़ कर दिया गया तो इस प्लान को स्किप कर दिया गया कि आज जो है पवन का नवरात्र गीत रिलीज़ होगा, क्योंकि अगर आज रिलीज़ हो जाता तो एंटरटेन रंगीला के व्यूअर्स तो बढ़ ही जाते, वो सभी को पता है। लेकिन खैर, अगर पवन सिंह ने आज गाना नहीं रिलीज़ किया तो रिलीज़ करेंगे कब? सब ये बार-बार कमेंट में हमसे पूछ रहे हैं। तो हम आपको बता दें कि कल सुबह ये गाना रिलीज़ कर दिया जाएगा। जी हाँ, आप सभी को एक लेटेस्ट जानकारी दे देते हैं कि ये गाना रिलीज़ कर दिया जाएगा माँ अम्बे फिल्म्स पर। और आप सभी जितने भी बेताब हैं, जितने भी बेचैन फैंस हैं, उनके लिए ये बहुत बड़ी खबर है। तो जो लोग ये सोच रहे हैं कि पवन ने क्यों ये गाना नहीं रिलीज़ किया आज, तो पहली बात तो आप सभी जान लीजिए कि पवन सिंह भोजपुरी में एक बहुत ही प्रोफेशनल लेवल से काम करते हैं। इस वजह से पवन सिंह को अपने वीडियो में कोई भी खामी रह जाए वो अच्छी नहीं लगती और साथ ही उनकी जो टीम है उन्हें भी ये सारी चीज़ें पसंद नहीं है। तो थोड़ी एडिटिंग की प्रॉब्लम है और आज ही एक गाना रिलीज़ हुआ है हम है राही प्यार की फिल्म से, इस वजह से पवन सिंह की पूरी मैनेजमेंट टीम ने ये फैसला लिया है कि गाना कल रिलीज़ किया जाएगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।